हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग। Myself TARACHAND, team math CLC Sikar. So हम लोगों ने JEE Advanced के लिए जो GuruNEETi स्टार्ट की थी, आज देखते हैं उसका सेकंड यूनिट। और सेकंड यूनिट के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं binomial theorem और Trigonometry से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस आपके सामने आए थे एग्जाम के अंदर उनके बारे में। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। इसमें sot के भी क्वेश्चंस आते हैं और काफ़ी शानदार क्वेश्चंस आते हैं Trigonometry वाले पार्ट से। तो चलिए देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। देखिए 2016 के अंदर क्वेश्चन आया था Trigonometry से related, one upon sine this into this, ठीक है। तो देखिए जब भी डिनोमिनेटर के अंदर टर्म्स आती है तो हम क्या करते हैं, ठीक है, हम ये वाला जो नीचे जो पैटर्न हमारे पास में जो बना हुआ होता है उस पैटर्न को न्यूमरेटर के अंदर यूज करते हैं और वहां पे लिखते हैं, देखिए pi upon four plus k pi upon four, और इसमें से सेपरेट कर देते हैं बच्चों कितना, वापस सेपरेट कर देते हैं pi upon four plus k minus one pi upon six. इसको इसमें से सेपरेट कर देते हैं तो देखिए कितना आएगा, के पाई अपॉन सिक्स, ठीक है ना, जो यहाँ पर है बिल्कुल वही नकल करके है ना, pi upon four plus k pi upon six, और इसमें से सेपरेट कर दिया pi upon four k pi upon six minus pi pi six, तो क्या बचेगा, minus minus plus pi pi six बचेगा, बाकी सब कट जाएगा। और क्योंकि यहाँ पर साइन है तो इसमें भी लगा देते साइन, तो साइन ऑफ दिस ये हमने ऊपर कर दिया। तो एक्चुअली तो देखिए ये क्या है, ये इतना बड़ा दिखाई दे रहा है बट एक्चुअली ये पाई पाई सिक्स है, तो इससे डिवाइड किया है, इससे मल्टीप्लाई किया है, तो इससे डिवाइड भी कर देते हैं। डिवाइड में कितना आ जाएगा, साइन पाई अपॉन सिक्स, जिसकी वैल्यू हम सबको पता होती है कितनी होती है, टू। तो बाहर तो आ जाएगा हमारे पास में टू, नीचे डिनोमिनेटर में जो है उसको एज इट इज लिख दीजिए साइन, ये वाला जो टर्म है एज इट इज, और साथ में दूसरा साइन जो सेकंड टर्म है आपके सामने यहाँ पर, ठीक है ना, ये वाली टर्म एज इट इज। अब क्या करेंगे, अब देखो थोड़ी देर के लिए इसको मैं अगर अल्फा मान लूं और इसको बीटा मान लूं, तो ऊपर भी मेरे पास में ऐसा ही है बच्चों, साइन अल्फा माइनस बीटा, ठीक है। तो ऊपर फॉर्मूला लगेगा साइन अल्फा कॉस बीटा। देखिए साइन अल्फा से साइन अल्फा कट जाएगा, साइन पाई पाई सिक्स ऊपर आकर के कितना हो गया बच्चों, टू। साइन अल्फा से साइन अल्फा कट जाएगा, cos alpha upon sine beta कितना होगा बच्चों, cos beta, cos beta minus cos alpha sine beta, इस बार साइन बीटा कटेगा, cos alpha upon sine alpha कितना हो जाएगा बच्चों, कॉस नहीं कॉट हो जाएगा ना, कॉस नीचे साइन भी होगा, कॉट हो जाएगा, यहां पर आएगा हमारे पास में कॉट अल्फा, ठीक है। बीटा और अल्फा की वैल्यू वापस पुट कर देते हैं, देखिए कितना आएगा, टू टाइम सिग्मा, ठीक है ना, सिग्मा लगा हुआ है, कितना, k इक्वल टू वन से लेकर के थर्टीन तक, ठीक है। ऊपर कितना आएगा देखो, कॉट बीटा किसको लिया था हमने, बीटा लिया था पहली वाली टर्म को, ठीक है, साइन अल्फा माइनस बीटा दूसरी वाली टर्म को लिया था, कितना आएगा देखो, pi upon four plus k minus one into pi upon six. इसको बंद कर दीजिए ब्रैकेट को, इसके बाद देखते हैं, इस ब्रैकेट को बंद किया है ना हमने इसको। इसके बाद में माइनस का कॉट अल्फा, अल्फा किसको लिया था, फर्स्ट टर्म को लिख दीजिए यहाँ पर pi upon four minus plus k pi upon six. इसमें वैल्यूज पुट कर देते हैं बच्चों, कहाँ से कहाँ तक, वन से लेके थर्टीन तक। देखिए कितना आने वाला है, टू टाइम वन पुट करेंगे तो देखिए बच्चों ये जीरो हो जाएगा और इधर आ जाएगा वन, लेकिन टू पुट करेंगे तो वापस वही टर्म इधर आएगी और इधर से हो जाएगी बच्चों कैंसिल आउट। तो वन पुट करेंगे वो टर्म तो बच जाएगी, that is cot pi upon four. लेकिन जो यहाँ पर टर्म आएगी k equal to one put करने से वही टर्म यहाँ से आएगी k equal to two put करने से, तो उससे कैंसिल आउट हो जाएगी। ऐसे ही आपके पास में जब k equal to आप थ्री पुट करेंगे तो यहाँ थ्री पुट करेंगे, यहाँ पर थ्री पुट करेंगे तो टू बनेगा और यहाँ पर कितना बन जाएगा आपके पास में, इसमें टू पुट करेंगे तो ये टू बनेगा, तो उससे वो कैंसिल आउट हो जाएगा। चलिए लिख लेते हैं एक दो टर्म ताकि आपको दिखाई दे जाए सारी अच्छे से। K equal to one इसमें पुट किया, इसमें पुट करेंगे तो आ जाएगा माइनस का cot pi pi four plus pi pi six. Simplify करने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना, अभी आपको दिख जाएगा कैंसिल आउट होने वाली है। K equal to to इसमें पुट किया तो वापस आएगा देखो बच्चों कॉट, उसमें टू पुट करेंगे तो pi pi four, two minus one one, one into pi pi six will be pi pi six. तो देखिए बच्चों इससे ये टर्म कैंसिल आउट हो गई। ऐसी आगे भी आपके पास में कैंसिल आउट होगी, जो यहाँ पर आएगी उससे वो टर्म कैंसिल आउट हो जाएगी, ऐसे चलता रहेगा। इधर से बच्चों पहली टर्म बची है ना, तो आखिर के अंदर जो यहाँ पर जो टर्म आएगी ना वही बचेगी। आखिर में यहाँ पर कितना आएगा, जब k को 13 पुट करोगे, इसमें 13 पुट करोगे तो आपको मिलेगा बच्चों कॉट कितना pi pi four plus thirteen pi pi six, thirteen pi upon six कितना आ जाएगा बच्चों, चेक कर सकते हैं हम। देखिए थर्टीन पाई अपॉन सिक्स को लिख दें ट्वेल्व पाई अपॉन सिक्स, ठीक है ना, ताकि टू पाई प्लस थीटा बनेगा जो कॉट थीटा ही होता है। तो फाइनली आपके पास में 45 डिग्री तो यहाँ पर और एक pi upon six thirty degree यहाँ पर, सो 45 प्लस थर्टी सेवेंटी फाइव बचेगा बच्चों। फाइनली आपके पास में ये बचने वाला है यहाँ पर two time cot 45 degree one होता है minus cot 75 degree. Cot 75 degree की वैल्यू आप निकाल सकते हो या आप में से बहुत सारे बच्चों को याद होगी। जैसे ही यहाँ पर वैल्यू सब्स्टिट्यूट करोगे आपको बिल्कुल ये आंसर मिलेगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अगर आपको कॉट की नहीं पता है तो कॉस अपॉन साइन करके सिंप्लीफाई कर सकते हो। कॉट की पता है तो सबसे Best है, कॉट की वैल्यू होती है बच्चों टू माइनस रूट थ्री। जैसे यहाँ से सिंप्लीफाई करोगे one minus two plus root three हो जाएगा, so one minus two minus one और प्लस रूट थ्री आपके पास में सी ऑप्शन आ जाएगा जो कि आपका सही आंसर है। ठीक है, ये था आपका क्वेश्चन नंबर वन। देखिए थोड़ा सा दिमाग लगाना था, तो दिमाग लगाने वाला काम बस हमने यहाँ किया, बाकी तो सब कैलकुलेशन का पार्ट है। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं question number two. Question number two में क्या है देखिए हमारे पास, हाँ देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू। देखिए जैसे मैंने कहा था कि SOT से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, बिल्कुल देखिए बहुत ही शानदार सा क्वेश्चन आया हुआ है यहाँ पर। सबसे पहला क्या है देखिए हमारे पास में, in a triangle X Y Z let X Y Z be the lengths of the side of the opposite to the angle X Y Z respectively and two S बराबर X plus Y plus Z. आपको ये रिलेशन दिया है एस के अंदर एक्स वाई जेड जो साइड्स है उनके बीच में, and the area of the in circle दे रखा है आपको एट पाई अपॉन थ्री, ठीक है। Then आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही है। ये चार ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, चारों के चारों ऑप्शंस बच्चों आपको क्या करना है, चेक करना है। सो आइए देखते हैं कि कैसे करेंगे। सबसे पहले तो देखिए बच्चों ये जो रिलेशन दिया है ना, इससे आप एक्स वाई जेड और एस का वैल्यू फाइंड आउट कीजिए, इससे आपकी वैल्यू आ जाएगी। कैसे आएगी देखिए, आपको तीन चीजें इक्वलेंट दी हुई है, मान लेते हैं कि ये तीनों की तीनों लेमडा के इक्वल है। तो देखिए पहले वाले से आपको हमें मिलेगा एस माइनस एक्स बराबर फोर लेमडा, फिर हमारे पास में आएगा एस माइनस वाई बराबर थ्री लेमडा, और फिर आएगा मेरे पास में एस माइनस जेड बराबर टू लेमडा। बच्चों अगर मैं इन तीनों को ऐड कर दूं तो देखो s plus S plus S कितना हो जाएगा, इन तीनों को ऐड कर दिया, so that is three S minus X plus Y plus Z कितना आ गया बच्चों, x plus Y plus Z कितना होता है, टू एस होता है, so three S minus two S, इधर कितना आएगा four plus three seven plus two nine lambda. तो यहाँ से मेरे पास में एस की वैल्यू आ गई बच्चों, एस बराबर नाइन लेमडा। यही मेरे लिए इंपॉर्टेंट पार्ट है, ठीक है ना। एस की वैल्यू कितनी आ गई, nine lambda, S nine lambda आ गया। अब देखते हैं बच्चों एक्स, तो एस को यहाँ पर नाइन लेमडा पुट करोगे तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी बच्चों five lambda, X five lambda आ गया। यहाँ पर एस की वैल्यू पुट करेंगे तो वाई कितना आ जाएगा बच्चों, सिक्स लेमडा, और यहाँ पे पुट करेंगे तो जेड कितना आ जाएगा बच्चों, एस की वैल्यू पुट कर दी, ठीक है, उसको उधर ले गए तो जेड की वैल्यू आ गई बच्चों seven lambda. X Y Z और एस तीनों आ गए हैं हमारे पास में लेमडा की टर्म में। अब अगर मेरे को लेमडा और पता चल जाए तो मेरे को सब कुछ पता चल जाएगा, और लेमडा बिल्कुल आपको पता चलेगा इसकी हेल्प से। ये जो दे रखा है ना आपको eight pi upon three, in circle की जो रेडियस दी है आपको एट पाई अपॉन थ्री, इसी फॉर्मूले से देखिए हमारे पास में हमारा लेमडा निकलेगा। किस तरीके से निकलेगा चलिए चेक करते हैं, इसकी जरूरत नहीं है, इसका काम हमने कर लिया है। इसका काम यही था कि हमें एक्स वाई जेड और एस की वैल्यूज पता चल जाए। चलिए देखते हैं, देखे किसके बारे में, लेमडा की वैल्यू कितनी है। देखो बच्चों आपको रेडियस दे रखी है इन सर्कल की, ठीक है, एरिया दे रखा है, रेडियस नहीं, तो एरिया का फॉर्मूला सर्कल का होता है बच्चों पाई आर स्क्वायर बराबर एट पाई अपॉन थ्री।
देखो पाई से पाई कट जाएगा तो आर स्क्वायर की वैल्यू आ गई एट बाई थ्री, और आर कितना होता है बच्चों, डेल्टा बाई एस, ठीक है, इसमें स्क्वायर कर दो तो delta square by S square. Delta के अंदर बच्चों एस आता है तो ये हो जाएगा S minus A, S minus B और एस माइनस सी, ठीक है ना। ऐसा फॉर्मूला होता है। यहाँ पर ए बी सी की जगह एक्स वाई जेड है, एक ही बात है, चाहे ए बी सी हो या एक्स वाई जेड, ठीक है, ए बी सी की जगह पर आप एक्स वाई जेड यूज कर लीजिए। आर स्क्वायर दे रखा है देखो बच्चों आपको eight by three, S minus X, S देखो nine lambda minus five lambda that is four lambda. अगली term five minus six, sorry nine minus six that is three lambda. अगली term nine minus seven that is two lambda. देखिए बच्चों कितनी आ रही है लैम्डा की वैल्यू, ठीक है ना। आर इस बराबर होता है डेल्टा अपॉन एस, डेल्टा का फॉर्मूला लगा दिया, रूट हट जाएगा, तो आर स्क्वायर की वैल्यू आ गई मेरे पास में ये, देखिए कितना आ रहा है फोर इंटू टू, एट से एट कैंसिल आउट हो गया, तो यहाँ पर कितना बचा मेरे पास में eight pi upon R square की वैल्यू थी एट बाई थ्री, ठीक है। डेल्टा के अंदर मैंने वैल्यूज पुट की तो फोर लेमडा, थ्री लेमडा और टू लेमडा, तो यहाँ पर कितना आ गया बच्चों, लेमडा क्यूब आ गया मेरे पास में, ठीक है ना, लेमडा क्यूब और साथ में आ गया एक थ्री, ठीक है। लेकिन देखिए बच्चों डेल्टा स्क्वायर अपॉन ऊपर तो एस ही आएगा, नीचे एक एस भी बच जाएगा, ठीक है ना। डेल्टा स्क्वायर में सिर्फ एस आएगा, तो एक एस जो है आपके पास में वो कितना है नाइन लेमडा, उसकी वैल्यू यहाँ पुट कर दो, तो इस थ्री से ये कैंसिल आउट हो जाएगा थ्री टाइम, और थ्री से थ्री और एक लेमडा भी कट जाएगा, तो यहाँ से बच्चों आपको मिलेगा लेमडा स्क्वायर बराबर वन, तो लेमडा की वैल्यू कितनी आ जाएगी वन। माइनस वन नहीं लेंगे क्योंकि हमारी साइड्स जो होती है वो हमेशा कैसी होती है, पॉजिटिव होती है, ठीक है। लेमडा वन आ गया, मतलब एस नाइन है, एक्स फाइव है, वाई सिक्स है और जेड सेवन है। अब बच्चों आप अपने सारे क्वेश्चनों के आंसर्स दे सकते हो, आप एरिया निकाल सकते हो, आप radius of circumcircle find out कर सकते हो, आप इसकी वैल्यू भी फाइंड आउट करते हो। एस में फॉर्मूले होते हैं आप सबके पास। Sine square x plus y by z को आप एक्स प्लस वाई को लिख देना पाई माइनस जेड, तो ये कन्वर्ट हो जाएगा बच्चों कॉस में, इसका भी आपका एस में फॉर्मूला होता है। तो सारे फॉर्मूले होते हैं, सारी वैल्यूज हम कैलकुलेट कर सकते हैं। आइए देखते हैं कि किस तरीके से कैसे कैलकुलेट की जाएगी, ठीक है। लेमडा वन आ गया, ठीक है, तो लेमडा की वैल्यू ही हमारे लिए इंपॉर्टेंट थी यहाँ पर, क्योंकि जब तक लेमडा नहीं आता तब तक हमारा हर क्वेश्चन में वो लेमडा आता रहेगा, ठीक है। और जब तक लेमडा आता रहता तब तक हम फिर बता नहीं सकते थे कि अगर आंसर आ भी जाए तो किस तरीके से क्या होगा। देखिए ऐसा जरूरी नहीं वन आए, ठीक है ना, ये बाई चांस क्वेश्चन में वन आ जाता है, कुछ भी आ सकता है आपके पास। सबसे पहले हम बात करें, अगर किसकी बात करें, इसको इसी के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है ना। वैसे कोई सा भी कर सकते हो। ये कन्वर्ट हो जाएगा, अभी हम देखा था पाई माइनस जेड, तो pi by two minus z that is cos square X plus Y by two. Cos का फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, एक्स प्लस वाई किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, जेड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो जेड के लिए होगा आपके पास S into S minus Z divide by X Y. Values put कर दीजिए, S S minus C upon A B होता है ना कॉस सी के लिए, तो वहां पर जो cos square C by two होता है वो यहाँ पर cos square Z by two हो जाएगा। एस है बच्चों nine, nine minus seven two divide by five into six. Simplify कर लो, देखो ये कैंसिल आउट हो जाएगा थ्री टाइम, ये टू टाइम, टू से two cancel out, three by five. बिल्कुल सही आंसर है, बिल्कुल सही है ये। ऐसे ही बच्चों इसमें भी चाहो तो फॉर्मूला लगा सकते हो, ठीक है। चलिए इसी में फॉर्मूला लगा लेंगे, फिर आर की वैल्यू हम स्मॉल are की हेल्प से कैलकुलेट कर लेंगे। इसमें क्या आएगा बच्चों, S sine x by two में कितना होता है, साइन एक्स बाई टू में होता है बच्चों S minus sine A by two में S minus B S minus C. ऐसे अगले वाले में आएगा दूसरा टर्म, दो इसमें आएगी, दो इसमें आएगी, दो इसमें आएगी, टोटल छह टर्म आएगी और सब आपके पास में कितनी बार आएगी, दो दो बार, तो उससे सबका रूट हट जाएगा और इस ये किसके बराबर आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका S minus X, S minus Y और एस माइनस जेड के बराबर। नीचे भी आएगा बच्चों आपके पास में, एक में ए बी आता है, एक में बी सी आता है, एक में सी आई आता है, सबको जब रूट से बाहर निकालोगे तो ये भी आ जाएगा आपके पास में एक्स वाई जेड। सबकी वैल्यू हमें पता है बिल्कुल। देखो एक वैल्यू तो हमने निकाली ही थी अभी, लेकिन इसका चलो काम नहीं रहेगा वापस। S minus X nine minus five four, nine minus six three, nine minus seven two, divide by तीनों को मल्टीप्लाई करना है, five into six into seven. क्या आ रहा है देखिए, चेक कीजिए, थ्री इंटू टू सिक्स से सिक्स कट जाएगा, सो फोर अपॉन थर्टी फाइव, बिल्कुल देखिए फोर अपॉन थर्टी फाइव दिया हुआ है, सो सी ऑप्शन भी मेरा सही है, ठीक है। ऐसे आप बी को चेक कीजिए, देखो बच्चों बी सही नहीं आएगा, क्यों, क्योंकि बी निकाल लेते हैं बच्चों, आपने एक फॉर्मूला देखा होगा, वैसे तो आर बराबर उसी से भी निकाल सकते हो, A B C divide by four delta, ठीक है ना, ये फॉर्मूला होता है आप लोगों के पास। चाहो तो आप इसमें और स्मॉल are में एक रिलेशन होता है, क्योंकि आप इसकी वैल्यू निकाल चुके हो, ठीक है। तो small R upon capital R बराबर होता है फोर are into this, ठीक है, इसकी वैल्यू हम निकाल चुके हैं, तो आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, small R upon four into this quantity, ठीक है ना, उससे भी आप चेक कर सकते हो, चाहो तो इससे निकाल लो। इसके लिए आपको एरिया ऑफ द ट्राइंगल चाहिए, तो पहले एरिया ऑफ द ट्राइंगल देख ले बच्चों। देखो स्मॉल are मेरे को पता था कितना था, root eight by three, so root eight by three बराबर डेल्टा अपॉन एस, एस हम मैंने निकाल लिया था नाइन, तो डेल्टा हो जाएगा बच्चों नाइन, नाइन उधर चला जाएगा तो कितना हो जाएगा nine into root eight divide by three, इसमें से एक टू बाहर आ जाएगा, थ्री कट जाएगा तो बाहर आ जाएगा सिक्स, और अंदर कितना हो जाएगा बच्चों आर बराबर कितना था, डेल्टा अपॉन एस, एस की वैल्यू कितनी है नाइन, और आर की वैल्यू कितनी थी मेरे पास में, root eight by upon throw, root eight by three, so root eight upon three ये रूट के अंदर है, ठीक है। तो एक रूट के अंदर आएगा थ्री आपके पास में, ठीक है। थ्री से जब काटोगे एक थ्री बाहर रह जाएगा, एक, अ, टू बाहर आ जाएगा सिक्स, तो ये भी सिक्स रूट सिक्स बन जाएगा। तो ये बिल्कुल सही आंसर है आपका, कौन सा, पहला ऑप्शन भी, ठीक है। कैलकुलेशन का पार्ट है, फॉर्मूले पता है आप सब लोगों को, ठीक है। स्मॉल are निकालेंगे, A B C, A B C कितना है बच्चों, A B into C, five into six into seven divide by four into delta, delta की वैल्यू सिक्स रूट सिक्स। देखो बच्चों सिक्स से सिक्स को कैंसिल आउट करोगे, ठीक है, तो नीचे सिक्स आ रहा है, नीचे सिक्स लेके भी अगर आओगे तो भी आपके पास में एक फोर बचा हुआ है और ऊपर थर्टी फाइव, ठीक है, तो ये इसके बराबर नहीं आएगा, तो ये गलत ऑप्शन है आपका, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है ना। बाकी ए सी और डी ये तीनों ऑप्शन हमारे क्या है, सही आंसर है, क्लियर है, ठीक है। तो इसके अंदर जो मेन जो पॉइंट था ना कि यहाँ से आपको एक्स वाई जेड और एस निकालना था, उसके बाद तो सबके फॉर्मूले में पता होते हैं, हम सारे को पार्ट्स को बहुत आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। फॉर्मूले नहीं याद है तो फिर नहीं कर पाओगे, इसलिए फॉर्मूले आपको sot के सारे याद होने चाहिए, ठीक है। चलिए बच्चों आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, क्या है देखो, ये बाइनोमियल से है, ठीक है ना। पहला क्वेश्चन किससे था हमारा, पहला क्वेश्चन Trigonometry से, दूसरा क्वेश्चन sot से और तीसरा क्वेश्चन बाइनोमियल से। देखिए सभी से क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है ना, ऐसा नहीं कि किसी एक टॉपिक से ज्यादा आते हैं। Smallest m be the smallest positive integer, ठीक है ना, एम स्मॉलेस्ट पॉजिटिव इंटीजर है, ठीक है ना, साथ में इंटीजर भी है। देखिए इन वर्ड्स का बड़ा मीनिंग होता है। Such that the coefficient of x square in this, इसमें एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या होगा बच्चों, इसमें होगा टू सी टू, इसमें होगा थ्री सी टू, इसमें होगा अगली टर्म में फोर सी टू, ऐसे चलता रहेगा, इसमें फोर्टी नाइन सी टू। लेकिन बच्चों इसमें देखो साथ में एम दे रखा है, तो इसमें क्या होगा, इसमें फिफ्टी सी टू के साथ में एम स्क्वायर भी आएगा। बाइनोमियल का फॉर्मूला लगाएंगे तो एम स्क्वायर भी आने वाला है, और इक्वल टू में है बच्चों हमारे पास में three n plus one into fifty one C three. इसके बाद में देखो बच्चों एक फॉर्मूला पढ़ते हैं हम लोग किसके अंदर, पीएनसी के अंदर, ठीक है, या बाइनोमियल में किसी में भी कह सकते हो। अगर ये शुरू होता है आपके पास में ऊपर नीचे सेम से, और नीचे वाला अगर कांस्टेंट हो और ऊपर वाला बढ़ता रहे, तो जब तक ये चलेगा ऐसा तब तक इसको चलाते रहिए। जो सबसे लास्ट वाला है उसमें एक बढ़ा दीजिए और नीचे वाले में भी एक बढ़ा दीजिए, ठीक है ना। ये फॉर्मूला तब लगा सकते हो जब पहली टर्म में दोनों सेम होने चाहिए, नीचे वाला कांस्टेंट और ऊपर आपके पास में एक एक नंबर बढ़ता रहना चाहिए, ठीक है। Plus fifty C two into M square बराबर दे रखा है बच्चों Three n plus one into fifty one C three. इन सबको सिंप्लीफाई कर लो, देखो एक शानदार सा रिलेशन आएगा और उसका एनालिसिस हम बहुत आसानी से कर सकते हैं। कैसे देखो, इसमें आएगा fifty into forty nine into forty eight divide by six, ठीक है। इसमें आएगा बच्चों फिफ्टी इंटू फोर्टी नाइन बटे टू इंटू एम स्क्वायर और बराबर में आएगा बच्चों थ्री एन प्लस वन और इसमें आने वाला है fifty one into fifty into forty nine divide by six, ठीक है। चलिए इसको काट दीजिए जो कट रहा है, फोर्टी नाइन पचास पचास फोर्टी नाइन पचास फोर्टी नाइन, फिफ्टी और फोर्टी नाइन सब जगह से कट गया है। इसको दो से काट दीजिए बच्चों तीन टाइम, ये दो चला जाएगा और ये भी कट जाएगा थ्री टाइम, ये यहाँ से सेवनटीन टाइम और ये थ्री से कट जाएगा बच्चों सिक्सटीन टाइम। तो देखो यहाँ बचेगा सिर्फ सिक्सटीन, यहाँ बचेगा एम स्क्वायर, इसको सेवनटीन से मल्टीप्लाई करोगे बच्चों ये आएगा फिफ्टी वन एन और प्लस सेवनटीन। तो ये रिलेशन आ गया। इसको देखो थोड़ा सा मैं अगर इधर अगर इस साइड लिख के इसको दिखाऊं आपको तो एम स्क्वायर बराबर आ रहा है बच्चों कितना, फिफ्टी वन एन और प्लस सिक्सटीन को इधर लाएं तो वन। अब देखिए इस रिलेशन के अंदर हमें एनालिसिस करना है। एम अगर कोई भी स्मॉलेस्ट पॉजिटिव इंटीजर है, ठीक है, तो for some positive integer n, किसी पॉजिटिव इंटीजर एन के लिए एम मेरे पास में स्मॉलेस्ट आना चाहिए पॉजिटिव इंटीजर, तो एन की वैल्यू क्या होगी बच्चों, एम स्मॉलेस्ट पॉजिटिव इंटीजर आना चाहिए तो एन भी स्मॉलेस्ट होना चाहिए, लेकिन क्योंकि ये परफेक्ट स्क्वायर है एम स्क्वायर, तो ऐसा नंबर देखिए जो स्मॉलेस्ट भी हो और परफेक्ट भी हो। तो इस, इसमें आप वैल्यूज पुट करना स्टार्ट करोगे एन बराबर वन से लेकर के, तो आपको मिलना शुरू होगा बच्चों फिफ्टी टू, एन बराबर टू जब लोगे, ठीक है ना, क्योंकि ये देखिए क्या है पॉजिटिव इंटीजर एन, ठीक है ना, जीरो नहीं लेना है आपको, ठीक है ना, एन बराबर टू लेंगे तो कितना आएगा बच्चों, fifty two plus fifty one into two plus one that is one zero three. तो ऐसे करते करते बच्चों जब आप एन की वैल्यू फाइव लेंगे यहाँ पर, तो ये होगा बच्चों five five into twenty five, ठीक है ना, two fifty five plus one that is two fifty six, जो कि आपका पहला परफेक्ट स्क्वायर नंबर आएगा टू फिफ्टी सिक्स। लेकिन ऐसा तब होगा जब एन की वैल्यू कितनी होने वाली है फाइव, और वही आपसे पूछा है कि एन की स्मॉलेस्ट आपके पास में then the value of n, तो एन की वैल्यू क्या होगी जब एम स्मॉलेस्ट होगा, तो एन की वैल्यू बच्चों फाइव आने वाली है जब आपका एम कैसा होगा, स्मॉलेस्ट होगा। क्लियर है? तो ये देखिए हमने तीन क्वेश्चन देखे हैं, पहला था हमारा Trigonometry से, दूसरा था हमारा किससे, sot से, और तीसरा क्वेश्चन था हमारा बाइनोमियल से। ऐसे ही देखिए कुछ अगले सालों में कुछ क्वेश्चंस और आए हुए हैं, ये भी आपका 2016 के क्वेश्चंस थे तीनों के तीनों, ठीक है, 17, 18, 19, 20 के अंदर देखते हैं उन क्वेश्चनों के बारे में। Trigonometry के कुछ क्वेश्चंस हमने पहली यूनिट में भी डिस्कस किए थे, है ना, कुछ क्वेश्चन उसमें आ गए थे Trigonometry के, ठीक है ना, बेसिक MATHS के साथ। चलिए बच्चों आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर, इसमें आपको दे रखा है एक ट्राइंगल के अंदर एक एंगल दे रखा है बच्चों 30 डिग्री का, दो साइड्स दे रखी है P Q and Q R, ठीक है। Then which of the following statement is true. तो देखिए इसका डायग्राम बनाते हैं। सबसे पहले जब भी कुछ ना समझ में आए तो उसका डायग्राम बना दो ट्राइंगल के केस में, पी क्यू आर। देखो बच्चों आपको एंगल क्यू दे रखा है 30 डिग्री का, ये एंगल है 30 डिग्री का। इसके बाद आपको पी क्यू साइड दे रखी है ten root three, P Q दे रखा है बच्चों टेन रूट थ्री और क्यू आर दे रखा है आपको टेन, ये नीचे वाली साइड दे रखी है आपको टेन। और आपको निकालना है क्या, आपको देखना है कि कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है। स्टेटमेंट में देखो आपको एंगल पी निकालना है बच्चों, एंगल आर फाइंड आउट करना है, आपको ट्राइंगल का एरिया फाइंड आउट करना है, इन सर्कल की रेडियस निकालनी है और सरकम सर्कल की रेडियस, एरिया चाहिए मतलब रेडियस चाहिए। तो बच्चों ये सारा करने के लिए अपने को तीसरी साइड चाहिए होगी। दिमाग में ऐसा क्लिक कर रहा है ना, तो बिल्कुल ये क्यू की वैल्यू फाइंड आउट कीजिए। सबसे पहले क्या लगाएंगे बच्चों, एक एंगल और दो साइड दे रखी है, तीसरी साइड निकालनी है। कौन सा formula, cosine rule. Cosine rule क्या होता है बच्चों, कॉस थर्टी बराबर रूट थ्री बाई टू बराबर उसके पास वाली साइड का स्क्वायर, दस का स्क्वायर सौ, दस रूट तीन का स्क्वायर होगा तीन सौ, प्लस नहीं माइनस का क्यू स्क्वायर डिवाइड बाई दो गुणा दस गुणा दस रूट तीन, दो गुणा दस गुणा दस दो सौ और साथ में आ जाएगा बच्चों रूट तीन। ठीक है, इस दो से इसको काट दीजिए, सौ बार कट जाएगा। इसको इधर मल्टीप्लाई किया तो ये कितना हो गया बच्चों, ये हो गया तीन सौ, इधर आएगा सौ प्लस तीन सौ माइनस क्यू स्क्वायर, तीन सौ से तीन सौ कैंसिल आउट, तो क्यू स्क्वायर की वैल्यू आ गई बच्चों सौ, मतलब क्यू भी कितना है बच्चों टेन। क्यू टेन होने का मतलब क्या हुआ बच्चों, ये ट्राइंगल बनेगा आपका आइसोसेल्स ट्राइंगल। तो अगर ये थर्टी डिग्री का है तो एंगल पी भी कितना होगा बच्चों थर्टी डिग्री। तो पहला ऑप्शन गलत हो गया, ठीक है ना, एंगल पी 45 डिग्री का नहीं होगा। अब सारे ऑप्शंस कर सकते हो। एंगल are कितना हो जाएगा, दो एंगल थर्टी प्लस थर्टी सिक्सटी, तो ये एंगल हो जाएगा बच्चों वन ट्वेंटी डिग्री का। एंगल आर 120 डिग्री दिया है, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। Area of the triangle P Q R, देखिए बच्चों अगर आपको तीनों साइड्स पता है तब वैसे तो आप कोई सा भी फॉर्मूला यूज कर सकते हो, बट साथ में एंगल भी पता हो तो हम एक फॉर्मूला पढ़ते हैं, one by two into corresponding side, कोई सी भी ले लीजिए, ये ले लेते हैं दस, ये दस आया, आया था क्यू का मान, क्यू की वैल्यू, सो दस इंटू दस और साथ में आता है बच्चों उनके बीच का जो एंगल आता है उसका साइन, और साइन 120 डिग्री होता है बच्चों रूट थ्री बाई टू।
कितना आएगा, two into two four, hundred by four होगा बच्चों, twenty five into root three. क्या एरिया इतना दिया है? बिल्कुल देखो twenty five by root three. तो ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है क्योंकि इसके दोनों पार्ट सही है, एरिया भी ये आ रहा है और एंगल भी इतना आ रहा है। Radius of the in circle of the triangle, देखिए रेडियस के लिए क्या करेंगे बच्चों, आर बराबर होगा डेल्टा अपॉन एस। डेल्टा होता है area upon area of the triangle divide by semi perimeter. Area of the triangle अभी अभी निकाला बच्चों पच्चीस रूट तीन, सेमी पेरीमीटर तीनों साइड्स को ऐड कर दो, ten plus ten plus ten, तो ये हो जाएगा बच्चों ट्वेंटी और प्लस टेन रूट थ्री, कितना आ जाएगा बच्चों। इसको रेशनलाइज करते हैं, बट उसके पहले एक काम करते हैं, इसको टू से मल्टीप्लाई कर लेते हैं और टू से डिवाइड कर लेते हैं। क्यों? क्योंकि ऊपर फिफ्टी आ जाएगा तो नीचे से जीरो कॉमन आकर के कट जाएगा बच्चों, तो ऊपर तो कितना आ जाएगा five into two that is ten root three, और नीचे आ जाएगा बच्चों कितना टू प्लस रूट थ्री। अब इसको रेशनलाइज करो, टू माइनस रूट थ्री से मल्टीप्लाई किया तो ये बनेगा बच्चों टेन रूट थ्री और साथ में आएगा टू माइनस रूट थ्री, नीचे आ जाएगा वन। इसको इसके साथ मल्टीप्लाई किया, मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए कितना आएगा, ठीक है, एक हमने डिवाइड में टू भी था इसमें, बिल्कुल एक डिवाइड में टू था जो हमने यहाँ पर नीचे किया था, ऊपर फिफ्टी, यहाँ पर तो पाँच ही आएगा बच्चों, कितना आएगा फाइव, सो फाइव इंटू टू, ठीक है ना, that is ten. अच्छा नीचे जो टू आया था एक बार कैलकुलेशन देखना दोबारा, पच्चीस इंटू टू, ऊपर तो फिफ्टी हो गया, ठीक है, नीचे से हमने जीरो को कॉमन लेके काट दिया तो टू प्लस रूट थ्री, तो ऊपर से कैंसिल आउट हो गया जीरो, तो ऊपर तो बचेगा सिर्फ फाइव और नीचे आएगा साथ में two. So five root three divide by this, इसको सिंप्लीफाई किया कितना आ रहा है, इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ऊपर आएगा five root three into two minus root three और नीचे आ गया मेरे पास में कितना, अपॉन में आ गया टू, कितना आ रहा है देखो, ये डिवाइड में जो टू आ रहा है ये कुछ गड़बड़ कर रहा है, एक बार कैलकुलेशन चेक करते हैं। देखो दोबारा, radius of the in circle of the triangle will be given by this, R बराबर डेल्टा अपॉन एस। अच्छा हाँ, इसके अंदर भी बच्चों डिवाइड में ये तो तीनों साइड्स का सम हुआ ना, डिवाइड बाई टू, एक टू भी आएगा जो कहाँ चला जाएगा ऊपर, एक टू भी आएगा जो ऊपर, टू से टू कट जाएगा, तो ये टू नहीं आएगा, ये टू नहीं आएगा तो कितना आ जाएगा थ्री, टेन रूट थ्री और minus root three into root three तीन और पाँच इंटू तीन कितना हो जाएगा पंद्रह। तो बिल्कुल ये ऑप्शन भी आपका सही है, ऑप्शन नंबर सी। ऐसे ही बच्चों आप सरकम सर्कल की रेडियस की बात करें, एरिया निकालने के लिए उसकी रेडियस चाहिए होगी और उसकी आर के का फॉर्मूला होता है बच्चों A B C divide by four delta. हमारे पास सारी चीजें हैं, पुट कर दो। ए कितना है बच्चों दस, बी भी दस, सी दस रूट थ्री, डिवाइड बाई फोर और डेल्टा है बच्चों पच्चीस रूट तीन, निकाल चुके हैं, सारी वैल्यूज पुट कर दो। पच्चीस इंटू चार सौ, सौ से सौ कट जाएगा तो एक दस बच जाएगा, तो आर की वैल्यू आ गई बच्चों टेन। आर की वैल्यू टेन है तो एरिया होता है पाई आर स्क्वायर, तो हंड्रेड पाई, बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी बी। तो देखिए अगेन आपके पास में एकदम लॉजिकल क्वेश्चन, ठीक है, सारे फॉर्मूले लगते हैं। देखिए फिर से खास करके स्मॉल आर कैपिटल आर का फॉर्मूला तो जरूर याद रखिएगा बच्चों। हमें जो डेटा दिया था हमने उससे सबसे पहले क्यू निकाला और क्यू निकाल करके सारे फॉर्मूले लगाए जो भी हमसे पूछे गए थे, सारी वैल्यूज हमने एकदम आराम से कैलकुलेट कर ली है। ये था आपका क्वेश्चन नंबर फोर। चलिए आगे बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है। देखो अगेन देखो बाइनोमियल से सारे चैप्टर से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है ना। अगेन कोई एक ऐसा पर्टिकुलर पॉइंट नहीं है जिससे ही क्वेश्चन आता हो। सबसे पहले तो देखिए आपको ये x दे रखा है, आपको इस बाइनोमियल सीरीज को सॉल्व करना है, ठीक है, और फिर जो भी x आएगा उसको वन फोर थ्री जीरो से डिवाइड करना है। चलिए देखते हैं कैसे करेंगे। इसको सिग्मा के फॉर्मेट में लिखा तो देखो बच्चों एक आर आ रहा है, ठीक है ना, one two three up to ten, तो R ten C one ten C two, तो ये आ रहा है बच्चों टेन सी आर। सबसे पहले तो देखो बच्चों बाहर जब भी कोई आर आता है तो उस आर को हटाने का एक तरीका होता है, एक फॉर्मूला होता है हमारे पास, और वो फॉर्मूला क्या होता है, इसको आप रिप्लेस कर सकते हो एन से। एन कितना है यहाँ पर टेन, ऊपर एक कम हो जाएगा नाइन और नीचे भी एक कम हो जाएगा आर माइनस वन, ठीक है ना। ये बाइनोमियल के अंदर एक फॉर्मूला पढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। अगर आपको कभी भी r into ten C R को रिप्लेस करना हो तो ये इक्वल होगा बच्चों, are means यहाँ पर एन हो सकता है कोई भी, तो ये इक्वल होगा बच्चों n into n minus one C R minus one, ठीक है ना, इसके बराबर होगा। साथ में ये तो बच्चों एक टर्म टेन सी आर होगी, लेकिन इसका स्क्वायर है, इसका क्या है स्क्वायर, तो दूसरी टर्म आपकी एज it is रह जाएगी। इसके बाद बच्चों क्या करेंगे, इसके बाद में देखिए अभी तो ये और ये कांस्टेंट नहीं आ रहा है, लेकिन इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं ten into nine C R minus one into ten C ten minus R. अब देखो बच्चों ये कांस्टेंट आ रहा है, जो मैंने आपको पहले भी बताया था, अगर आपने GuruNEETi देखी होगी मेंस की तो वहां पर एक क्वेश्चन आया था, अगर नीचे वाला कांस्टेंट हो जाए, आर से आर कट जाएगा, टेन माइनस वन कितना हो गया बच्चों नाइन, मतलब आपको ये जो एक्सप्रेशन जो बना हुआ है उसमें से x की पावर नाइन का कोएफिशिएंट चाहिए। या पहले वाला किसका एक्सप्रेशन बनेगा, वन प्लस एक्स की पावर नाइन का, दूसरे वाला वन प्लस एक्स की पावर टेन के कोएफिशिएंट, ठीक है ना। इसके अंदर इसके कोएफिशिएंट्स निकलेंगे और इसके कोएफिशिएंट्स कहाँ निकलने वाले हैं, वन प्लस एक्स की पावर नाइन के अंदर, ठीक है। तो इन दोनों के मल्टीप्लीकेशन में कौन सा कोएफिशिएंट निकालना है, इनका सम कितना आ रहा है नाइन, मतलब x की पावर नाइन का कोएफिशिएंट चाहिए मेरे को। कितना होगा बच्चों, वन प्लस एक्स की पावर उन्नीस के अंदर एक्स की पावर नाइन का कोएफिशिएंट होगा बच्चों नाइनटीन सी नाइन, एक साथ में मल्टीप्लाई में है टेन, और डिवाइड के अंदर एक्स को किससे डिवाइड करना है वन फोर थ्री जीरो। ये कैलकुलेशन आप सब लोग कर सकते हो। चलिए थोड़ी सी आपको करके दिखा देते हैं। जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो गया। इसको जब सिंप्लीफाई करोगे तो कैसे करोगे बच्चों, चलिए अगले पेज पे चलते हैं वापस। नाइनटीन सी नाइन बटे वन फोर्टी थ्री, देखो बच्चों कितना था, नाइनटीन सी नाइन को यहाँ पर लिखते हैं nineteen into eighteen into seventeen into sixteen into fifteen into fourteen, चलाते रहो थर्टीन ट्वेल्व इलेवन, ठीक है ना। नाइन टर्म्स एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ आ गई है, ठीक है ना। नौ तक इसको डिक्रीजिंग ऑर्डर में मल्टीप्लाई कर दो। Nine into eight into seven into six into five into four into three into two into one, और एक बच्चों यहाँ पर बचा था वन फोर्टी थ्री, इसके फैक्टर करो, देखो ये थर्टीन से डिवाइड हो रहा है तो थर्टीन इंटू इलेवन हो जाएगा ये। हमें कैसे पता चलेगा थर्टीन से डिवाइड होगा, तो देखिए थर्टीन और इलेवन आ रहे हैं, तो एक बार इसमें देख कर फोर्टीन को देख के थर्टीन की याद आ गई, आगे थ्री भी था, नहीं, बाकी फैक्टराइज करके देख लो। देखो काटते हैं, थर्टीन से थर्टीन गया, इलेवन से इलेवन गया, और काटिए देखो किसको किससे काटे, एट इंटू टू, इससे सिक्सटीन चला गया। और देखते हैं देखो और क्या है हमारे पास में, बहुत सारे नंबर्स, तो फोर इंटू थ्री ट्वेल्व से ट्वेल्व चला गया। और देखो सेवन से ये चला गया टू टाइम्स, टू से ये चला गया बच्चों थ्री टाइम, ठीक है। और क्या है यहाँ पर, ठीक है, और है देखो हमारे पास में ऊपर कितना है फिफ्टीन, नीचे फाइव और थ्री फिफ्टीन, और नाइन से ये चला गया टू टाइम, ठीक है ना, सब कुछ कट गया। Nineteen into two thirty eight into seventeen, इनको मल्टीप्लाई कर लो, देखो बच्चों कितना आ रहा है, seventeen into eight one thirty six, six आएगा, seventeen into three fifty one, fifty one plus thirteen कितना आएगा बच्चों, सिक्सटी फोर आएगा क्या, सिक्स फोर्टी सिक्स आएगा। फिर भी एक बार इसका कैलकुलेशन करके देख लेना, मतलब थर्टी एट इंटू सेवनटीन ये आपका फाइनल आंसर है इसका, ठीक है। इसका जो भी मल्टीप्लीकेशन आएगा वही आपका फाइनल आंसर है। इंटीजर टाइप का क्वेश्चन था तो यही आपका क्या हो गया बच्चों आंसर, ठीक है। चले आगे अगले क्वेश्चन पे, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अच्छा हम ज़्यादा आगे चले गए, इतना आगे भी नहीं जाना है, ठीक है, कि वापस ना आ सकें। हाँ क्वेश्चन नंबर सिक्स है अभी हमारे पास। चलिए बात करते हैं इस क्वेश्चन के अंदर, देखिए क्या दे रखा है आपको। आपको एक डिटर्मिनेंट, एक आपको डिटर्मिनेंट, बाहर डिटर्मिनेंट लिखा हुआ है ना, मीन्स इसका डिटर्मिनेंट निकालना है। टू बाई टू का सिंपल डिटर्मिनेंट है, लेकिन, लेकिन उसके पहले आपको इन बाइनोमियल टर्म को क्या करना है बच्चों, सिंप्लीफाई कैसे करेंगे, देखो सिग्मा के ये तो सबको पता है, zero plus one plus two plus three up to n, ये कितना हो जाएगा बच्चों, n into n plus one by two, ये सबको पता होता है। नीचे वाला देखिए बच्चों, ये जो है एन सी के इंटू के, ठीक है ना, are into ten C R. वैसे तो अभी अभी हमने एक फॉर्मूला देखा था बट उसकी भी जरूरत नहीं है, डिफ्रेंशिएशन में पढ़ते हैं हम लोग, ठीक है ना। जब के जीरो होगा तो जीरो हो जाएगा, फिर one into ten C one plus two into ten C two plus three into ten C three, ठीक है ना, अप टू ऐसे चलता रहेगा n into ten C n तक। तो डिफ्रेंशिएशन वाला फॉर्मूला याद कीजिए, नहीं पता है तो कैलकुलेट कर लीजिए, एन इंटू टू की पावर एन माइनस वन। कैसे करते हैं, वन प्लस एक्स की पावर एन का जो फॉर्मूला होता है कितना, N C zero N C one x plus N C two x square up to N C n into x की पावर एन। इसको एक बार डिफ्रेंशिएशन करके इसमें एक्स को जब वन पुट करोगे तो लेफ्ट हैंड साइड में तो ये आएगा और राइट हैंड साइड में आपका बिल्कुल ये आने वाला है। लेकिन देखिए क्योंकि हमें इसके डिफ्रेंशिएशन की जरूरत पड़ने वाली है तो हम कर लेते हैं, ये जीरो हो जाएगा और one into N C one two into N C two into x and so on, ऐसे चलता रहेगा, ठीक है। अब इसकी जरूरत क्यों पड़ी, क्योंकि देखो बच्चों यहाँ पर के स्क्वायर है, अगले केस में मेरे को यहाँ पर one square two square three square up to ऐसा चाहिए। ऐसा कब आएगा बच्चों, ऐसा देखो वापस वन स्क्वायर तब आएगा जब यहाँ पर x होगा, इसमें x नहीं है तो हमें इसको एक x से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो यहाँ x आ जाएगा, यहाँ एक्स स्क्वायर और ये चलता रहेगा। अब इसका डिफ्रेंशिएशन करके वन पुट करोगे तो एक बार तो देखो बच्चों इसी में वन पुट होगा क्योंकि x का डिफ्रेंशिएशन होगा, तो ये तो आने वाला है n into two की पावर n minus one, लेकिन एक बार इसका डिफ्रेंशिएशन होकर वन पुट करना पड़ेगा तो वो आने वाला है बच्चों कितना, n भी बाहर आ जाएगा, n into n minus one into two की पावर n minus two, ठीक है। x के अंदर तो वन पुट करेंगे तो वन हो जाएगा, तो ये बनेगा आपके पास में ये ऊपर वाला सिग्मा, ठीक है ना। दो बार डेरिवेटिव करना है और दूसरी बार x से मल्टीप्लाई करके फिर डेरिवेटिव करना है, तब ये वाला सिग्मा बनेगा। इसको तो बच्चों ध्यान से देखो, लास्ट वाला तो N C zero plus N C one into three plus N C two into three square and so on, ये तो क्या है, ये तो वन प्लस थ्री की पावर एन का एक्सपेंशन है बच्चों, ठीक है ना। इसको एक्सपेंड करो, देखो ये आएगा, तो ये लास्ट वाला तो कितना आ जाएगा मेरा फोर की पावर एन।
आ गई बात समझ में। इसको सिंप्लीफाई करना है, चलिए करते हैं सिंप्लीफाई मिलके। इस ये डिटर्मिनेंट है, इस डिटर्मिनेंट को सॉल्व करना है। देखो ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो फोर की पावर एन आएगा, इधर भी एक टू की पावर एन है, ऊपर भी दोनों में एक टू की पावर एन है, टू की पावर एन इंटू टू की पावर एन होता है फोर की पावर एन, तो ये तो आ जाएगा बच्चों कॉमन। ध्यान से देखिएगा, एक बार लिख लेते हैं चलो ना, नहीं तो फिर एक साथ बहुत ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है ना। अब ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो इधर बचेगा n into n plus one upon two, फिर माइनस साइन, इधर से कितना आएगा एक एन, टू की पावर एन को तो कॉमन लिया लिया था, लेकिन एक टू नीचे आएगा तो ये बनेगा एन बाई टू। यहाँ पर भी ऐसा ही होगा, टू की पावर एन तो कॉमन आ जाएगा, लेकिन साथ में कितना बनेगा एन बाई टू, क्योंकि सेम ही टर्म है ना वो। इधर से आएगा बच्चों आपके पास में n into n minus one divide by कितना फोर आएगा यहाँ पर, ठीक है, ब्रैकेट बंद बराबर जीरो। देखो फोर की पावर एन कभी जीरो नहीं होगा, एक एन कॉमन आकर के जीरो की तरफ चला जाएगा, जो पीछे बचेगा उसमें से एक टू भी भाग जाएगा, तो यहाँ बचेगा बच्चों n plus one minus n बाहर आके चला गया, ये बचेगा आपका एन बाई टू, लेकिन माइनस का एन बाई टू प्लस ये भी माइनस का n into n minus one upon four. इसको सिंप्लीफाई करो, इक्वेशन को देखो कितना आ रहा है, बराबर में कितना है जीरो, फोर एलसीएम आ जाएगा। तो ध्यान से देखिएगा बच्चों, गलती मत करना, फोर एन प्लस फोर, ठीक है ना, four n plus four minus two n, ठीक है, माइनस का एन स्क्वायर और प्लस का एन बराबर जीरो। कितना आ रहा है देखो, एन स्क्वायर, ठीक है ना, प्लस का हो जाएगा, ठीक है ना, उधर ले गए four n five n minus two n plus का थ्री एन उधर जाकर के हो जाएगा बच्चों माइनस का थ्री एन, और माइनस का फोर भी उधर जाकर के हो जाएगा माइनस का, कितना आ गया n minus four into n plus one बराबर जीरो। तो देखो एन नेगेटिव तो होगा नहीं, क्योंकि एन क्या है आपके पास में, इसकी इंडेक्स है, तो एन की वैल्यू कितनी आएगी बच्चों फोर, और वैसे भी आपको दे रखा है पॉजिटिव इंटीजर है एन, ठीक है, एन की वैल्यू फोर आ गई। तो अब देखिए हम इसकी वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं आसानी से, लेकिन हमारे पास में इतनी जगह नहीं बची, तो चलिए हम इसको कर देते हैं साफ, क्योंकि इसकी ज़रूरत नहीं है अब अपने को, ठीक है। और यहाँ निकालते हैं, याद रखिएगा एन का मान कितना आया था अपने पास फोर, एन की वैल्यू आ गई तो वो तो बहुत आसानी से निकल जाएगा, मेन अपना एन ही था इसके अंदर, ठीक है। जो मेन क्वेश्चन था, ठीक है, वो इस डिटर्मिनेंट का सिंप्लीफिकेशन, इसमें जो सिग्माज थे ना उनकी वैल्यूज फाइंड आउट करना। चलिए देखिए एन की वैल्यू फोर पुट करेंगे तो ऊपर आएगा बच्चों कितना फोर सी जीरो, ठीक है ना, के की वैल्यू जीरो पुट करेंगे तो upon one plus four C one divide by two, ऐसे चलता रहता है। फोर सी कहाँ तक, फोर तक, के तक कहाँ तक लेना है, एन तक, four C four divide by four plus one five. ये क्वेश्चन हो गया बच्चों। देखो बच्चों एक तरीका होता है, अगर कोई भी आपके पास में डिवाइड के अंदर आते हैं तो दो तरीके से सॉल्व करते हैं। एक तो इंटीग्रेशन, भूल जाओ इंटीग्रेशन को, हमेशा ये फंडा जरूर लगता है। देखो आईआईटी के क्वेश्चन में भी लग रहा है तो नॉर्मल जगह तो लगना ही है। अगर इससे ये एक ज़्यादा हो, किससे, जीरो से नीचे वाला नंबर एक ज़्यादा हो, एक से ज़्यादा है दो, चार से जस्ट एक ही बड़ा होना चाहिए, बहुत बड़ा नहीं, जस्ट एक का ही डिफरेंस होना चाहिए। तो आप क्या कर सकते हो, ऊपर फाइव सी वन दोनों को एक एक बढ़ा दो और जो नंबर ऊपर आ रहा है उसको यहाँ लिख दो। यहाँ पर कितना हो जाएगा बच्चों, फाइव सी टू, सबको एक एक बढ़ा दो, ऊपर वाला नंबर नीचे लिख दो, ऐसे ही चलता रहेगा। फाइव सी फाइव, ठीक है ना, ऊपर वाला नंबर नीचे लिख दो, इन सबको ऐड कर दो, कितना आ जाएगा, ऊपर five C one plus five C two plus five C five, that is two की पावर फाइव। लेकिन ये तब होता है जब फाइव सी जीरो भी होता है, तो फाइव सी जीरो नहीं, उसको घटा दो, डिवाइड बाई फाइव, तो आपका आंसर आ जाएगा बच्चों थर्टी वन बाई टू, जो कि आपका इस क्वेश्चन का सही आंसर है। कितना, थर्टी वन अपॉन टू, ठीक है। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स। ये भी इंटीजर टाइप में आया था, लेकिन उसकी उस दिन उस टाइम पर आया था जब डेसिमल में आंसर आ रहे थे। आजकल आपको पता होगा डेसिमल में भी आंसर्स आते हैं, ठीक है। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो चलिए बच्चों बात करते हैं आगे क्वेश्चन नंबर सेवन के बारे में, और देखिए क्या दे रखा है हमें क्वेश्चन नंबर सेवन के अंदर। ये भी देखिए एक बहुत ही शानदार सा क्वेश्चन है। <clears throat> इसके अंदर आपको ज्योमेट्रिकल अप्रोच आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए, तभी आप ऐसे क्वेश्चनों को हाथ लगाएं, अदरवाइज आप, क्योंकि पेपर में बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, आप बाकी दूसरे वाले क्वेश्चनों को अटेम्प्ट कीजिए, बट ऐसे क्वेश्चन को तभी हाथ लगाएं जब आपको क्या पता हो, आपको ज्योमेट्रिकल अप्रोच बहुत ही अच्छी हो। देखिए बच्चों एक ट्राइंगल पी क्यू आर है जिसके अंदर आपको कुछ दे रखा है पी बराबर रूट थ्री, साथ में आपको दे रखा है क्यू बराबर वन। इसके अलावा बच्चों इसमें आपको दे रखा है circum circle of the triangle P Q R, इसकी जो रेडियस है, radius of the circum circle means capital R की वैल्यू दे रखी है आपको वन, ठीक है। ट्राइंगल आपका नाइन नॉन राइट एंगल है, मीन्स आपका ट्राइंगल राइट एंगल नहीं है, हर वर्ड का ध्यान रखना है, ठीक है। Respective median from R meets the P Q at S, ठीक है ना। आ, इसका एक ट्राइंगल बना लेते हैं हम, फिर हम अगले पेज पे चलेंगे। तो यहाँ पर एक ट्राइंगल बना लेते हैं, देखो शानदार सा, that is P Q R, ठीक है। इसके अंदर आपको क्या दे रखा है, at P, then median from R meet side P Q, R से मीडियन ड्रॉ की, इसको कहां पर कट कर रही है, एस के ऊपर, ठीक है ना। Meets P Q at S, the perpendicular from P meet the Q R at E, ठीक है ना। यहां से परपेंडिकुलर ड्रॉ की जो इसको ई पर मिल रही है, और ये पॉइंट है मेरे पास ओ।
ठीक है, आर एस और पी इंटरसेक्ट कर रही है पॉइंट ओ पर, बिल्कुल पी क्यू हमने देख लिया, आर दे रखा हमें one, then which of the following option is correct. अब देखो हमें निकालना क्या है, हमें ओ ई निकालना है, हमें radius of the sir P Q R, इसकी इन रेडियस निकालनी है, स्मॉल are निकालना है, एस ओ ई इस छोटे ट्राइंगल का एरिया और लेंथ ऑफ आर एस इस मीडियन की लेंथ फाइंड आउट करनी है। ठीक है, तो ये निकालने के लिए हमें इस ट्राइंगल का बहुत अच्छे से एनालिसिस करना पड़ेगा, जिसके लिए चलते हैं हम अगले पेज पे, ये सारी लेंथ्स फाइंड आउट करते हैं, फिर आएंगे वापस इस पेज पे और देखेंगे अपने क्वेश्चंस को। ठीक है, तो चलते हैं देखिए अगले पेज पे। बिल्कुल देखिए सबसे पहले देखिए आपको P दे रखा है रूट थ्री, P का मतलब होता है इसकी ऑपोजिट साइड जो कि ये है आपको दे रखी है बच्चों रूट थ्री। ठीक है, इसके साथ में देखिए बच्चों आपको क्या दे रखा है, आपको Q दे रखा है, मीन्स Q के ऑपोजिट साइड ये भी दे रखी है आपको वन और R दे रखा है आपको वन। तो देखिए इसके थ्रू हम क्या निकाल सकते हैं, हम साइन रूल से देखिए हम एक चीज निकाल सकते हैं। देखो P आपको रूट थ्री दे रखा है, डिवाइड बाई साइन P बराबर Q आपको वन दे रखा है, डिवाइड बाई साइन Q बराबर टू are होता है बच्चों, आर वन है सो ये टू हो जाएगा। तो यहां से देखिए आपको बच्चों साइन P और साइन Q की वैल्यू मिल जाएगी। Sine P root three by two होता है बच्चों, सिक्सटी डिग्री पे भी हो सकता है और वन ट्वेंटी डिग्री पे भी हो सकता है, तो हमें चेक करना पड़ेगा कि सिक्सटी होगा या वन ट्वेंटी, वो अभी हम आगे जब कैलकुलेट करेंगे उससे पता चलेगा। Sine Q one by two होगा, सो Q की वैल्यू होगी बच्चों आपके पास में थर्टी डिग्री या वन फिफ्टी डिग्री। अब देखिए क्योंकि एक एंगल आपका सिक्सटी या वन ट्वेंटी में से होगा तो वन फिफ्टी तो नहीं हो सकता, क्योंकि सिक्सटी भी हो गया तो भी फिर वो वन एटी से ज्यादा चला जाएगा, मतलब Q तो थर्टी डिग्री ही होगा। अब देखिए बच्चों अगर मैं P को 60 ले लेता हूं और Q को 30 लेता हूं तो R 90 degree हो जाएगा, बट आपको देर का नॉन राइट एंगल ट्रायंगल मतलब 60 डिग्री नहीं हो सकता P, इसका मतलब कितना हो गया, P का मान 120 डिग्री होगा और Q की वैल्यू मेरी कितनी हो जाएगी बच्चों, 30 डिग्री हो जाएगी। ठीक है, ये मेरे को एंगल्स पता चल गए, P और Q दोनों एंगल्स पता चल गए, साथ में आपको ये दोनों पता चल गए तो R भी पता चल जाएगा, R भी 30 डिग्री होगा और R 30 degree है। ठीक है, और कौन सा Q आपके पास में 30 डिग्री है, मतलब ये एक आइसोसेल्स ट्रायंगल बन जाएगा, ये दोनों एंगल्स बराबर, तो ये साइड भी आपकी कितनी हो जाएगी बच्चों वन, और उसमें ये मीडियन थी तो ये लेंथ आपको पता चल गई वन बाई टू और ये भी लेंथ आपको पता चल गई बच्चों वन बाई टू। यहां तक पहुंच गए हम लोग, कहां तक, इस ट्राइंगल्स की हमने तीनों साइड्स निकाल ली है। ठीक है, इसके बाद में देखिए बच्चों फिर से आगे चलते हैं। अब हमें क्या करना है, ये जो अंदर वाली जो लेंथ है ना, ये लेंथ फाइंड आउट करनी है, और ये लेंथ फाइंड आउट करने के लिए साथ में जैसे हमें स्मॉल are भी चाहिए था, ठीक है ना, वहां से डेल्टा अपॉन एस, ठीक है, वहां से एरिया ऑफ द ट्राइंगल भी अपने को पता हो सकता है। और एरिया ऑफ द ट्राइंगल तो देखिए, क्योंकि हमें एंगल्स और साइड्स पता है तो हम इस ट्राइंगल का एरिया निकाल सकते हैं। देखिए एक तरीके से निकालते हैं, कहीं से भी निकाल लेते हैं, इन दोनों से निकाल लें, वन और वन है, so one by two into one into one into sine P, sine one twenty degree कितना होगा बच्चों, और रूट थ्री बाई टू, ठीक है ना। ये वन, ये वन, ये थर्टी थर्टी और पी वन ट्वेंटी डिग्री कितना हो जाएगा, रूट थ्री बाई टू। तो एरिया ऑफ द ट्राइंगल आ गया बच्चों root three by four. Area of the triangle से क्या होगा, इससे देखिए हम ये पीई जो हाइट है ना इसकी वैल्यू निकाल सकते हैं, क्योंकि एरिया का फॉर्मूला ये भी हो सकता है one by two into base, नीचे वाली side root three into P E, और ये कितना दे रखा है बच्चों आपको, और रूट थ्री बाई फोर, ठीक है। रूट थ्री से रूट थ्री कट जाएगा, तो यहाँ से बच्चों आपको पीई की लेंथ पता चल गई, that is one by two. बहुत इंपॉर्टेंट लेंथ है बच्चों पीई। पीई ये पूरी लेंथ है। और देखिए बच्चों ये एक आइसोसेल्स ट्रायंगल है, क्योंकि ये नीचे वाले दोनों एंगल्स 30 डिग्री है, तो ये ऑल्टीट्यूड के साथ साथ में मीडियन भी होगी, क्योंकि जो दो साइड सेम होती है, इसलिए मैंने कहा था आपको ज्योमेट्री का नॉलेज बहुत अच्छा होना चाहिए। ये दोनों साइड्स अगर सेम होती है तो ये मीडियन भी होगी और ये मीडियन होगी, तो ये, ये भी मीडियन हो गई, ये भी मीडियन हो गई, तो आपका जो पॉइंट ओ होगा वो क्या हो जाएगा बच्चों, सेंट्रोइड हो जाएगा। और आप सबको पता है कि सेंट्रोइड इसको टू इस टू वन में डिवाइड करता है, तो यहां से देखिए बच्चों आपको एक चीज पता चल गई, ओ ई बराबर कितना हो गया, वन बाई टू, ठीक है। ओ ई वन बाई टू नहीं, इसका one third, two is to one में है, P E one by two है, तो इसका वन थर्ड हो जाएगा one by three, that will be equal to one upon six, क्योंकि ये टू इस टू वन में डिवाइड करता है। तो यहां से आपको ओ ई की लेंथ बच्चों पता चल चुकी है। ओ ई मेरे को पता चल गया, मेरे को पी ई पता चल गया बच्चों, ठीक है। ये पूरी रूट तीन है, ये मीडियन है, तो यहाँ से मेरे को क्यू ई की लेंथ भी पता है बच्चों, क्यू ई कितना है मेरा, रूट थ्री बाई टू होगा, ठीक है। इसके बाद में बच्चों आपसे एक क्वेश्चन में पूछा था आर एस की लेंथ क्या होगी, ठीक है। तो आप सबने पढ़ा होगा, देखो मीडियन की लेंथ का फॉर्मूला नहीं पढ़ा है तो याद कर लीजिए, और बहुत ही सिंपल तरीके से याद रखना है। आर एस ये वाली मीडियन है बच्चों, तो इस पॉइंट से पास होने वाली दोनों लेंथ का स्क्वायर कीजिए और उसको टू से मल्टीप्लाई कीजिए। सो वन इंटू टू होगा बच्चों वन इंटू टू हो जाएगा बच्चों two, root three into two, इसका स्क्वायर करके टू से मल्टीप्लाई करना है, सो थ्री इंटू टू कितना हो जाएगा बच्चों सिक्स, माइनस इसका स्क्वायर आपको डायरेक्ट सब्ट्रैक्ट करना है, that is one divide by four, इसका रूट होता है बच्चों आपके पास में मीडियन का लेंथ। दोबारा देखो, इसका स्क्वायर करना है वन इंटू टू टू, इसका स्क्वायर करेंगे थ्री, इस पॉइंट ये मीडियन निकालिए ना तो इसके पास वाली दोनों लेंथ को देखना है, टू इंटू इसका स्क्वायर थ्री सिक्स और माइनस उसका स्क्वायर वन डिवाइड बाई फोर कितना हो जाएगा बच्चों रूट सेवन अपॉन टू। ये आर एस की लेंथ हो गई बच्चों। आर एस आ गया मेरे को, ये पूरी लेंथ मिल गई, पी ई मेरे को पूरी मिल गई, ओ ई मेरे को आधी मिल गई। अगर ओ एस चाहिए तो ये भी मीडियन है, ये भी वन थर्ड हो जाएगी, ओ एस की इसकी वन थर्ड हो जाएगी, इसकी वन थर्ड कितनी हो गई बच्चों रूट सेवन अपॉन सिक्स, ठीक है।
अब मेरे पास में क्या रह गया बच्चों, ओ एस निकल गई, ओ ई निकल गई, तो बाकी लेंथ भी निकल जाएगी। एक मेरे को ओ एस ई का एरिया पूछा था बच्चों, तो मेरे को ये लेंथ चाहिए होगी। इसके लिए बच्चों आपको कोसाइन रूल यूज करना पड़ेगा, क्योंकि आपने अभी अभी एस ई की लेंथ चाहिए। ये एंगल हमें दे रखा है बच्चों थर्टी डिग्री, ये वन बाई टू, नीचे वाली लेंथ क्यू ई कितनी थी, रूट थ्री बाई टू। तो इसमें देखो बच्चों कोसाइन रूल यूज करेंगे तो ये आएगा one by four plus three by four minus S E को मान लेते हैं Y, so Y square divide by नीचे आ जाएगा बच्चों two into one by two into root three by two, और साथ में ये थर्टी डिग्री का एंगल है, कॉस थर्टी भी होता है बच्चों, और रूट थ्री अपॉन टू। इसको सिंप्लीफाई करो तो इधर आएगा three upon four equal to one minus Y square, तो यहाँ से वाई की वैल्यू भी आ जाएगी बच्चों वन बाई टू। वाई किसको लिया था हमने, एस ई को, इस लेंथ को हमने वाई माना था। देखो बच्चों हमें इस ट्रायंगल की ये साइड भी पता चल गई, ये भी पता चल गई, ये भी पता चल गई। एस ओ ई का एरिया निकाल सकते हैं आराम से। हमसे क्वेश्चन में पूछा था आर एस, उसकी लेंथ हम निकाल चुके हैं। हमसे क्वेश्चन में क्या पूछा था, हमें पी ई की लेंथ पूछी थी शायद वन बाई टू, नहीं पी ई नहीं ओ ई पूछा था, वन बाई सिक्स, वो पार्ट भी निकल गया है। स्मॉल are triangle की तीनों साइड्स पता है, एरिया, एरिया भी हमने निकाला था कहीं पर, एरिया ये रहा रूट थ्री बाई फोर, इसको एस से डिवाइड कर दीजिए, आपको स्मॉल are पता चल जाएगा। क्लियर है सारी चीजें, सारी चीजें आपको बोर्ड पे लिखी गई है। इस तरीके से कोई भी ज्योमेट्री का क्वेश्चन आए आपको इसी तरीके से सॉल्व करना है। ठीक है, चलिए चलते हैं पिछले पेज पे, देखते हैं कुछ ऑप्शंस हो सकता है हमें सीधा दिख जाए। देखो बच्चों वैसे बहुत सारा यहाँ पर लिखा गया है तो आपको नहीं दिखाई दे रहा होगा, बट ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर ओ ई दे रखा है बच्चों वन बाई सिक्स, ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। देखो इधर आया था ओ ई वन अपॉन सिक्स। इसके अलावा length of R S root seven by two, ये देखो अभी तक यहाँ पर इस ब्रैकेट में बना हुआ है, ठीक है ना। ओ ई ये रहा one by six, R S root seven by two, ये आपको डायरेक्ट मिल गया है। Radius of the in circle, ठीक है ना, ये भी सही आंसर आएगा। आप आर की वैल्यू निकालोगे डेल्टा अपॉन एस से, लेकिन area of S O E आपका ये नहीं आएगा, ये गलत ऑप्शन आएगा, ठीक है। ये दो पार्ट आपको करने, सब कुछ लिखा गया है यहाँ पे बोर्ड पे, ठीक है। इसके पहले एकदम बिल्कुल साफ साफ दिखाई दे रहा था, ठीक है। और यहाँ पर हमने तीन चार क्वेश्चन कर लिए हैं ऐसे, तो बिल्कुल उसी तरीके से आपको इसको सॉल्व करना है। क्लियर है? चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एट। देखिए क्या है, देखिए क्वेश्चन नंबर एट भी देखिए बच्चों इसी चैप्टर से है आपके, इससे बहुत क्वेश्चंस आते हैं। देखो मैंने कहा था बहुत सारे क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। Tan x by two plus tan z by two बराबर two y upon x plus y plus z. X y z positive real numbers है। Suppose x y z are the lengths of the sides of the triangle opposite to the angle x, y and z respectively, then which of the following statement is true. देखो बच्चों आपको एक ही चीज दे रखी है यहाँ पर, ये वाली, इसको सिंप्लीफाई करते हैं, इससे जो मिलेगा उसी से हमें आगे पता चलेगा कि क्या करना है। टेन एक्स बाई टू का फॉर्मूला, टेन के अंदर ऊपर साइन आता है, नीचे कॉस, और साइन में क्या आता है, एक्स नहीं आता है, क्या आएगा, एस माइनस वाई और एस माइनस जेड अपॉन नीचे कॉस आएगा s into s minus x, और इसका क्या होता है बच्चों, और root, that is tan x by two. ऐसे tan z by two, tan z by two में नीचे आएगा बच्चों s into s minus z, और ऊपर कितना आ जाएगा s minus x into s minus y, और इसका क्या हो जाएगा बच्चों, और रूट। इक्वल टू में दे रखा है आपको two y upon x plus y plus z, उसको देखेंगे बाद में, ठीक है, पहले इसको देखते हैं, देखो कितना आ रहा है। यहाँ से क्या आ रहा है देखो, ऊपर नीचे एस इसमें भी आ रहा है, एस इसमें भी आ रहा है, इसको कॉमन ले लेते हैं, ऊपर से एस माइनस वाई भी कॉमन आ जाएगा, तो s minus y upon s आ गया बच्चों कॉमन। एलसीएम लेंगे, एलसीएम में आएगा मेरे पास में कितना, रूट के अंदर s minus x into s minus z, ऊपर कितना आएगा एलसीएम लेने के बाद में देखो s s minus x, s into s minus z, s को बाहर ले लिया था, एस माइनस वाई बाहर चला गया तो इसमें ऊपर आएगा रूट स्क्वायर आ जाएगा तो रूट हट जाएगा, एस माइनस जेड प्लस यहाँ पर कितना आ जाएगा एस माइनस एक्स। ये सिंप्लीफिकेशन हो गया आपका लेफ्ट हैंड साइड का। इस एस प्लस एस कितना हो गया टू एस, टू एस क्या होगा x plus y plus z, x और जेड कट जाएंगे तो यहाँ बचेगा सिर्फ वाई, तो इधर आ रहा है मेरे पास में s minus y divide by s into s minus x into s minus z, और साथ में आ रहा है बच्चों यहाँ पर वाई। अब देखते हैं इक्वल टू में देखो क्या दे रखा है, two y divide by x plus y plus z कितना होता है बच्चों टू एस, यहाँ पर लिख दीजिए टू एस। देखो वाई से वाई कैंसिल आउट हो गया, टू से टू कैंसिल आउट हो गया, एस इधर है रूट के अंदर, इधर है बाहर, तो इधर से काटोगे तो इधर क्या आ जाएगा आपका रूट, इसको इधर मल्टीप्लाई कर दीजिए, सो रूट के अंदर आ जाएगा s into s minus y divide by s minus x into s minus z, और ये भी किसमें है रूट के अंदर, और इक्वल टू में कितना आ जाएगा बच्चों वन। अब देखो ये कौन सा फॉर्मूला बना, कुछ ऐसा ही है, इसका उल्टा, ये टेन के अंदर था तो ये कॉट में बनेगा बच्चों, that is cot y by two बराबर वन, और cot y by two one कब होता है बच्चों, जब वाई बाई टू हमारा कितना हो फोर्टी फाइव डिग्री, तो यहां से वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी नाइन्टी डिग्री। वाई नाइन्टी डिग्री आ गया, इसका मतलब क्या हुआ कि मेरा जो ट्राइंगल होगा वो कैसा होगा, राइट एंगल ट्राइंगल होगा। तो एक तो आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा क्योंकि y की वैल्यू 90 डिग्री है तो ट्राइंगल के अंदर x प्लस जेड भी कितना होगा 90, क्योंकि तीनों एंगल्स का सम कितना होता है और 180 डिग्री। तो एक तो आपका ऑप्शन बी करेक्ट है बच्चों। इसके साथ में आपको अगर बी करेक्ट है तो पहला गलत हो जाएगा, ठीक है ना, ऑप्शन ए सही नहीं हो सकता क्योंकि दोनों ऑप्शंस एक साथ सही नहीं हो सकते। राइट एंगल ट्राइंगल है तो ये कंडीशन भी आपकी सही नहीं होगी, क्यों? क्योंकि क्या हो जाएगा, x square plus Z square बराबर हो जाएगा वाई स्क्वायर के, तो डी ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। टेन एक्स बाई टू बराबर x upon y plus z, ये सही आ सकता है, तो इसके लिए फॉर्मूला लगाते हैं। देखो टेन एक्स बाई टू के लिए देखिए हमने यहाँ पर लिखा था, ये फॉर्मूला होता है मेरे पास कितना, s minus y s minus z upon s into s minus x. इसको सिंप्लीफाई करते हैं, देखो ऊपर नीचे इसको मल्टीप्लाई कर दो किससे, फोर से, तो ऊपर कितना आएगा देखो बच्चों two s minus two y, नीचे कितना आ जाएगा two s minus two z, two s minus two z upon two s into two s minus x. इसको सिंप्लीफाई कर लो, two x, x y z में कन्वर्ट कर दो पूरा, ऊपर कितना आ जाएगा x plus z minus y, ठीक है ना, एक वाई कट जाएगा, x plus y minus z divide by नीचे two s x plus y plus z और साथ में आएगा x plus z y plus z minus x. इसको सिंप्लीफाई करो बच्चों और इसका यूज करना किसका, x square plus z square बराबर वाई स्क्वायर, क्योंकि ये क्या है बच्चों, ये साइड्स की लेंथ है, ठीक है ना। एक्स कैपिटल एक्स और कैपिटल वाई तो एंगल थे, लेकिन स्मॉल एक्स और स्मॉल जेड क्या है, साइड की लेंथ। तो इसको आप सिंप्लीफाई करेंगे तो ये बिल्कुल आपके इसके इक्वल आ जाएगा टेन एक्स बाई टू बराबर x upon y plus z. Clear है? चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर नाइन के अंदर देखिए आपको दे रखा है, सबसे पहले तो देखिए ये फॉर्मूले दे रखे हैं, आप सबको पता है कि एन सी आर, इसका मतलब क्या होता है, एन सी आर ये कब एप्लीकेबल होता है, जब एस आर से बड़ा होता है, ठीक है ना। ऐसे ही आपको नीचे एक फॉर्मूला और दे रखा था, ठीक है, लेकिन आपको जो मेन काम है वो करना क्या है, देखो अकॉर्डिंग टू ऑप्शन अगर हम देखें तो हमें जी एम एन कैलकुलेट करना है। तो आते हैं जी एम एन कहाँ पर है, ये रहा जी एम एन, और ये किसके बराबर है, ये बराबर है p equal to zero से m plus n sigma f of m n p divide by n plus p और p। और इसके अलावा क्योंकि आपको f यहाँ पर फंक्शन के फॉर्मेट में दे रखा है तो ये किसके बराबर है, ये इसके बराबर है, ठीक है। तो इसको पहले यहाँ पर पुट कर दो f की जगह पे, इसको भी n के फॉर्मेट में कन्वर्ट कर दो और सिंप्लीफाई करते हैं, देखो कितना आएगा। देखो इसको ऊपर पुट करेंगे तो ये है मेरा एम सी आई, ठीक है ना, पहले वाला क्या है एम सी आई, इसको n plus आई सी पी, इसको सिंप्लीफाई कर लो बच्चों तो ये आ जाएगा n plus i factorial divide by p factorial और into n minus n plus i minus p factorial.
ऐसे इसको सिंप्लीफाई करो, क्योंकि देखो ये इसके बराबर है ना, ये फॉर्मूला यहाँ से देख कर इसमें लिख लो, सब कुछ दिया हुआ होता है JEE Advanced के पेपर में, बस अच्छे से देखना होता है आपको। कितना होगा, p plus n factorial divide by, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो p घट जाएगा, n plus आई फैक्टोरियल, साथ में कितना आएगा p माइनस आई फैक्टोरियल। ये तो हो गया बच्चों f of m n p। इसके डिवाइड में भी एक टर्म है n plus p C P, इसको भी सिंप्लीफाई कीजिए तो इसमें कितना आएगा बच्चों n plus p factorial into p factorial, और साथ में कितना आएगा, इसमें से इसको सेपरेट करेंगे n plus p minus p, so that is n factorial. देखो बहुत सारी टर्म्स कट गई है यहाँ पर आपको, ठीक है ना, ये इतना कॉम्प्लिकेटेड ऐसे दिखाई दे रहा है, देखो इससे ये चला गया, ठीक है, p factorial से p factorial चला गया, p plus N factorial से p plus N factorial चला गया, ऊपर n पी आई और इन दोनों का डिफरेंस देखो ये है। तो पूरा सिंप्लीफाई करने के बाद एम सी आई था और इसके साथ में बचेगा बच्चों कितना, n C P minus I, क्योंकि इसमें से इसको घटाएंगे तब ये आएगा, ठीक है, यहाँ पर कितना है आई। अच्छा, हमने इसको सिंप्लीफाई क्यों नहीं किया था, इन्हीं को आपस में क्यों सॉल्व किया था, क्योंकि देखो बच्चों इसमें m था और बाकी सब में n और p था, तो m उसमें आएगा तो उसके साथ में कोई फैक्टोरियल सिंप्लीफाई नहीं होगा, बट ये आपस में सिंप्लीफाई हो सकते थे, इसलिए हमने उनको सिंप्लीफाई करके देखा और हमारी किस्मत अच्छी थी कि सारी टर्म्स कट गई और हमारे सामने सिर्फ ये तीन टर्म बची जो वापस फॉर्मूला बन गया। अब ये क्या है देखो बच्चों, ये तो हमने बहुत बार किया है। अगर नीचे कांस्टेंट आ जाए, आई से आई कैंसिल आउट हो गया, क्योंकि सबसे पहले आपके पास में सिग्मा किस पे लगा हुआ था, आई पे, तो आई से आई कैंसिल आउट हो गया और आई से आई कैंसिल आउट हो गया, तो जो पीछे जो बचा वो सिर्फ पी बचा, और पी बचा तो पी कांस्टेंट है, तो ऐसा कब बनेगा, ऐसा बनेगा आपके पास में m plus N C P, ठीक है ना। एक तो वन प्लस एक्स की पावर m के एक्सपेंशन में और एक वन प्लस एक्स की पावर n के एक्सपेंशन में से क्या निकालना है हमें, हमें निकालना है बच्चों, क्या निकालना है, हमें निकालना है x की पावर p का कोएफिशिएंट, और x की पावर p का कोएफिशिएंट क्या होगा, ये दोनों एक साथ मिलके हो जाएंगे वन प्लस एक्स की पावर m plus N, और इसमें से p का कोएफिशिएंट आएगा बच्चों ये वाला। अब ये इसके अंदर फिर से सिग्मा लगा हुआ है p बराबर जीरो से m plus N, तो देखो बच्चों ये तो सीधा फॉर्मूला होता है m plus n C zero, m plus n C one up to m plus n C m plus n, कितना आ जाएगा टू की पावर m plus N. तो ये आ गया मेरे पास में क्या, जी एम कॉमा एन। अब आप अपने ऑप्शंस देख सकते हो कि कौन सा ऑप्शन सही है, आपको एकदम आसानी से सारे ऑप्शंस दिखाई दे जाएंगे। बिल्कुल देखो पहला ऑप्शन सही होगा, एम और एन को अगर इंटरचेंज कर दोगे, ठीक है, तो भी आंसर यही रहेगा, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ने वाला।
दूसरा ऑप्शन क्या है कि two m comma two n अगर करोगे तो टू बाहर आ जाएगा, करके देखो इसमें बनेगा बच्चों टू की पावर टू एम और यहाँ पर कितना बनने वाला है प्लस टू एन, तो टू को बाहर निकाला तो ये बना टू की power two time m plus n, तो बच्चों टू बाहर नहीं आया, टू बाहर नहीं आया मतलब ये ऑप्शन मेरा क्या हो गया बच्चों, गलत हो गया। यहाँ कितना है m n plus one, m plus one comma n के बराबर होगा, ये बिल्कुल सही है बच्चों। क्यों? क्योंकि m plus n plus one, अब, अब की बार m प्लस वन इधर आ जाएगा तो ये ऑप्शन अगेन बिल्कुल सही होगा। अगला option two m comma two n इसके स्क्वायर के बराबर होगा, हाँ ये बात सही है बच्चों। क्यों? क्योंकि एक्सपोनेंट की प्रॉपर्टी से हम क्या लिख सकते हैं, इसका स्क्वायर लिख सकते हैं, तो ये डी ऑप्शन भी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, तो इसका जो मेन मोटिव था आपको ये सिंप्लीफाई करना था, सिंप्लीफाई करके एक सिंपल सी एक्सपोनेंट की टर्म बन रही है और इस टर्म से आप अपने ऑप्शंस को आसानी से देख सकते हो। ठीक है, और आई थिंक यही आज का आपका लास्ट क्वेश्चन होगा, इसके बाद कोई क्वेश्चन नहीं है। ठीक है, तो ये थी आपकी यूनिट नंबर दो जिसका सॉल्यूशन। ठीक है, चलिए आगे बात करेंगे यूनिट थ्री के बारे में। Okay, thank you very much.